स्वास्त जागरुक बिसन के तहत इस वक्त हम महजूद है इंटाउंजा में आपको बता दें कि यहां पर पंच्राय धोन में एक शिवर लगाया गया है स्वास्त के शिवर लगाया है गाउ मासी फिरी में दवाई दी जा रही है और उनका चेक अप किया जा रहा है हमारे कब लगा जाता इसके बारे में थोड़ी जानकाई दीजी यह गर्मन्ट आफ इंडिया का एक प्लान है आईूश मिशन के ताहित जिसमें चार विधाय आती है युनानी अर्विदा होपैती और सिंधा तो इन चारों देशी पैसियों को मढ़ावा देने के लिए सदकार का और महोना का जो युनानी असदाले उसको आईूश ग्राम मनाए गया है तो इसमें चार दिन हफते महीने में चार कैम अलग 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 गाओं में लगाए जाते हैं संकुल ग्राम मनाए गया है कि इस महोना के अंदर महोना के अंदर आने वाले चार ग्राम ऐसे हैं अलग इसके अलावा और जाचे वगए जैसे वो भी होते है नें जाचे की सिदाय वारिया नहीं है इसमें धूरी जितनी भी पराणी बीमारिया जैसे गठिया है और नजला, जुकाम, पेट से सम्मधिन बिमारिया, लिवर की बिमारिया, और जितनी भी पुरानी जटिल बिमारिया हैं, उनका सब का इलाज चाहिए इससे क्या लोगों को फाइदा भी पहुंच रहा है उना ने लगाई हैं? इससे काफी फादा पहुंचता है, आप अस्तार मिमार आई हैं, आप बिल्कुल दूर लगी रहती हैं, काफी दूर-दूर के कमजब 20-25 किलोमेटर राके से लोग वारे हैं, मरीज आते हैं, और खुद आते हैं, खुद अपने साथ में लेके आते हैं, फादा होता है, जभी दौाईयों को यहां फिरिये में वित्रित किया जाता है, चार कैम लगाए जाते हैं, अब देखने वाली बात यह होगी, कि शरकार को इस पर थोड़े ध्यान और देना चाहिए, ताकि यह बड़े इस तर पर काम हो सके, क्योंकि यह काम अच्छा है, लोगों में इसकी फाइदा जादा होता है, दर्सन समधार और रिट कैम के लिए, अफाजिल खाने है, लगाए.